Hello student, BSc part two physics की क्लास में मैं ब्रजेश सक्सेना आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper Hacker. आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित हूं। टॉपिक है हमारा Three Electric vector, यानी कि तीन वैद्युत सदिश, जिसमें से एक है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी intensity of Electric Field, दूसरा है वैद्युत विस्थापन इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट कैपिटल डी, और परावैद्युत ध्रुवण यानी कि डाई इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन पी की व्याख्या कीजिए और इनके मध्य रिलेशन स्थापित कीजिए, यानी कि इनके जो संबंध है इन तीनों के बीच में वो अभी हमें बताना है। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले वेक्टर की, intensity of Electric Field. Intensity of Electric Field क्या होता है? ये एक ऐसा Electric Field vector होता है जिसका संबंध स्वतंत्र आवेश क्यू से और प्रेरित आवेश क्यू डैश से, दोनों से होता है। स्वतंत्र आवेश जो एक ऐसा आवेश है जो यहाँ पर स्थित है किसी भी मैग्नेटिक, किसी भी Electric Field में, और क्यू डैश क्या है, एक प्रेरित आवेश है जो इसकी सहायता से उत्पन्न हुआ है। ठीक है, यह मीडियम के नेचर पर डिपेंड करता है, यानी कि मीडियम का नेचर कैसा है इस पर यह डिपेंड करती है Electric Field की इंटेंसिटी, और इसे हम वेक्टर ई से डिनोट करते हैं, और इसका जो यूनिट होता है वो होता है न्यूटन पर कूलॉम। ठीक है, E equal sigma upon epsilon naught इसका फॉर्मूला होता है किसी भी पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के लिए। ठीक है, और अगर उस प्लेट्स के बीच में अगर हम कोई डाइइलेक्ट्रिक सब्सटेंस रख दें तो इसमें के और लग जाता है, जिसको हम डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कहते हैं। अब आता है दूसरा हमारा इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट। तो इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट एक ऐसा इलेक्ट्रिक वेक्टर होता है जिसका जो संबंध है वो केवल स्वतंत्र आवेश से होता है। ठीक है, दो तरह के आवेश मैंने बताया, एक स्वतंत्र फ्री और दूसरा जो इंड्यूस्ड है यानी कि प्रेरित आवेश है। तो इसका जो संबंध होता है वो केवल स्वतंत्र आवेश से होता है और यह मीडियम के नेचर पर डिपेंड नहीं करता है। मीडियम का कैसा नेचर है इस पर यह डिपेंड नहीं करता है। इसे वेक्टर डी से डिनोट करते हैं और इसका जो यूनिट होता है वो कूलॉम पर मीटर स्क्वायर होता है। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है vector D equal E epsilon into vector E. ठीक है, इसको हमने इक्वेशन नंबर टू डाल दिया। थर्ड की बात करें तो इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन।
इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन एक ऐसा इलेक्ट्रिक वेक्टर है जिसका संबंध प्रेरित आवेश क्यू डैश से होता है। इसका संबंध स्वतंत्र आवेश से नहीं होता है, इसका संबंध किससे होता है? जो प्रेरित आवेश, उस स्वतंत्र आवेश की वजह से जो एक नया आवेश प्रेरित होता है उससे इसका संबंध होता है। यह मीडियम के नेचर पर डिपेंड करता है। इसकी जो वैल्यू है वो मीडियम के नेचर पर डिपेंड करती है। इसे हम वेक्टर पी से डिनोट करते हैं और इसका यूनिट होता है कूलॉम पर मीटर स्क्वायर। अब आती है बात ई, डी और पी के रिलेशन की। इनमें रिलेशन क्या है? तो ये एक डायग्राम दिखाया गया है जिसमें पैरेलल प्लेट कैपेसिटर दिखाए गए हैं। ये ये एक पी प्लेट्स है और ये इसके बीच में क्यू प्लेट्स है और इसके बीच में एक डाई इलेक्ट्रिक सब्सटेंस रखा हुआ है। इनका जो एरिया है प्लेट्स का वो एस माना है हमने, ठीक है, और जो लेंथ है इनके बीच की उसको हमने एल माना है। प्लेट के बीच की जो डिस्टेंस है उसको हमने क्या माना है, एल माना है। तो ई नॉट इक्वल फॉर्मूला अभी मैंने बताया क्या होता है, sigma upon epsilon naught. Parallel की बात करें प्लेट की तो यहाँ पर पी लगा देंगे तो ई पी इक्वल हो जाएगा sigma P upon epsilon naught. ये दोनों तीव्रताएं जो होती हैं वो एक दूसरे के अपोजिट होती हैं, इसलिए हम क्या करेंगे, जो ई की वैल्यू फाइंड करेंगे उसमें ई नॉट में से ई पी को माइनस कर देंगे। तो ई नॉट की जो वैल्यू आई थी वो आई थी सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट और ई पी की वैल्यू थी sigma P upon epsilon naught. यहां से एप्सिलॉन नॉट को कॉमन निकालकर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो आएगा epsilon naught E equal sigma minus sigma P. तो यहां से सिग्मा की वैल्यू हो जाएगी, इसको इधर भेज देंगे तो सिग्मा इक्वल टू हो जाएगा epsilon naught E plus sigma P. ये सिग्मा पी जो होता है वो पी के इक्वल होता है और जो सिग्मा होता है ये वेक्टर डी के इक्वल होता है, यानी कि डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के। तो यहाँ से वेक्टर डी बराबर आ जाएगा epsilon naught vector E plus vector P. ये इनके बीच रिलेशन है। तो ये क्वेश्चन यहीं समाप्त होता है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें और कोई भी समस्या है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। धन्यवाद।